Hi everyone, last part के अंदर हम लोगों ने बात करी थी MSW यानी कि Mock Service worker के बारे में, जिसका यूज होता है एपीआई कॉल को टेस्ट करने के लिए। बट अभी के लिए हम लोगों ने कोई भी एपीआई कॉल नहीं कर रखी, तो टेस्टिंग तो परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। इस पार्ट के अंदर एपीआई कॉल कर लेते हैं और नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर उसके हम लोग टेस्टिंग कर लेंगे MSW के साथ में। I know कि आप में से बहुत से लोगों को एपीआई को कॉल करना आता होगा और बोलोगे कि इस पार्ट की जरूरत ही नहीं थी, आप वैसे ही कोड करके रख लेते अपना। बट स्टिल मैं चाहता हूं कि अगर किसी को बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि कैसे एपीआई कॉल होती है, उसको भी थोड़ा बहुत यहाँ पे आइडिया लग जाएगा। ऑलराइट, सो इस पार्ट में एपीआई कॉल कर लेते हैं, उसके डाटा को डिस्प्ले करवा लेते हैं यूआई के ऊपर और नेक्स्ट पार्ट में उसकी टेस्टिंग कर लेंगे। ऑलराइट, ये हमारी एपीआई का यूआरएल है। अगर आपको भी सेम एपीआई ही कॉल करनी है तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से ले सकते हो। राइट, तो हमारे पास यहाँ पे ऐप डॉट जे एस है, इसके अंदर बहुत बेसिक सा कोड लिखा हुआ है, इसका आउटपुट आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सिंपली एक स्टेट ले लेता हूँ डेटा नाम से और उसको अपडेट करवाने के लिए सेट डेटा नाम से इसके अंदर एक फंक्शन भी हो जाएगा। एंड then यहाँ पे यूज स्टेट नाम से हम लोग हुक यूज कर लेंगे। इसके अंदर एपीआई से जो डेटा हमें मिलेगा उस डेटा को हम लोग रखने वाले हैं। राइट, तो अब मैं क्या करता हूँ, एक फंक्शन बना लेता हूँ गेट डेटा नाम से। आप किसी और नाम से ही फंक्शन बना सकते हो, ये ऑटो करेक्ट भी ना, जो भी आपको ठीक लगे, बट अभी के लिए मैं इसी नाम से फंक्शन बना रहा हूँ। और बेटर है कि ना हम लोग इसको एक एरो फंक्शन के जैसे रखें, वो बेटर रहेगा। इस तरीके से रख लेते हैं। और जब भी हम लोग एपीआई कॉल करते हैं ना, तो एपीआई हमें प्रॉमिस रिटर्न करती है, जिसको हैंडल करने के लिए हम हम लोग इस फंक्शन को असिंक बना देते हैं। यहाँ पे मैं एक लेट रिजल्ट नाम से वेरिएबल ले लेता हूँ। राइट, इसके अंदर हमारा क्या होगा, एपीआई का जो रिस्पॉन्स मिलेगा हमें वो होगा। तो मैं यहाँ पे फेच एपीआई कॉल करूंगा, अवेट कीवर्ड यूज करा प्रॉमिस को हैंडल करने के लिए, और यहाँ पे मैं एपीआई का पाथ लगा देता हूँ, जो भी हमारे पास एपीआई का यहाँ पे यूआरएल है, ये मैंने लगा दिया इसके अंदर। राइट, अब इससे हमारी एपीआई कॉल हो जाएगी, इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है। बट जो ये डेटा रिटर्न करेगी ना, वो रीड स्ट्रीम के अंदर फॉर्म के अंदर होता है, जेसन की फॉर्म में नहीं होता। तो उसको जेसन फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए फिर से हम लोग यहाँ पे अवेट यूज करते हैं और रिजल्ट के पीछे लगा देंगे हम लोग रिजल्ट डॉट जेसन फंक्शन। ये इसको जेसन में कन्वर्ट करके दे देगा, उसके बाद हमारी हमारी कोई टेंशन नहीं रहेगी। अब जो सेट डेटा है जो हम लोगों ने स्टेट ली थी, इसके अंदर रिजल्ट यानी कि जो डेटा है एपीआई वाला उसको डाल देते हैं। इसको टेस्ट करने के लिए कि वो प्रॉपरली आ भी रहा है कि नहीं आ रहा, आप यहाँ पे डेटा स्टेट को प्रिंट भी करवा के देख सकते हो कि डेटा हमारे पास आएगा कि नहीं आएगा। अब इस फंक्शन को कहाँ कॉल करना है, जब हमारा पेज लोड होगा, तो मैं उसके लिए यूज इफेक्ट वाला जो हुक होता है उसके अंदर इसको कॉल कर देता हूँ सिंपली। राइट, और इसको हम लोग यहाँ पे आ, ये है हमारा ब्लैंक एरे डाल देते हैं ताकि ये यूज इफेक्ट एक ही बार चले। एंड इसके अंदर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ गेट डाटा, ये वाला फंक्शन, राइट। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे आके चेक करेंगे कंसोल के अंदर कि क्या हमें हमारा रिजल्ट मिला या नहीं मिला। इसको मैं कॉल करता हूँ, जैसे ही कॉल करा तो यहाँ पे मुझे नल मिला। नल क्यों मिला, लेट्स सी, क्योंकि हम लोगों को डालना रिजल्ट था और डाल हमने दिया इसमें डेटा। अब ये प्रॉपरली काम करना चाहिए। देखो हमारे पास दस जो रिजल्ट्स हैं वो इसके अंदर आ गए हैं। आप इनको और इनको यहाँ पे मैच करना चाहो तो मैच भी कर सकते हो, राइट। सो एपीआई हमारी कॉल लग गई है। अब इसको यहाँ पे हम लोग प्लॉट भी करवा लेते हैं। तो मैं यहाँ पे एपीआई कॉल की जगह पे लिख देता हूँ लिस्ट ऑफ यूजर्स, राइट। और यहाँ पे जेएसएक्स का यूज करेंगे। देन हम लोग लिखेंगे डेटा डॉट मैप और इसके अंदर बेसिकली हम लोग यहाँ पे एक आइटम ले लेंगे, राइट, जो कि एपीआई के डेटा को इटरेट करेगा। देन सिंपली हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, एक एलआई ले सकते हैं, ठीक है, हाँ एक एलआई ले सकते हैं। उसके बाद ऊपर लिस्ट ले लेंगे, यूएल भी ले लेंगे एंड इसके अंदर हम लोग यहाँ पे प्रिंट कर लेंगे सिंपली आइटम डॉट नेम। अब देखते हैं क्या हमें मिलता है। देखो लिस्ट हमें मिल गई है, बट ये थोड़ा सा प्रॉपरली दिखाने के लिए ना इसको मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक यूएल के अंदर ले लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे एक यूएल लूंगा और लिस्ट के अंदर यहाँ पे आ रही है। अब थोड़ा सा यहाँ पे साइड के अंदर भी आ रही है और प्रॉपरली दिख भी रही है। इसके की भी बना देता हूँ मैं, वो बेटर रहेगी। की इसके हम लोग क्या लिखेंगे, बेसिकली आइटम डॉट आईडी, ये इसकी की हो जाएगी। तो अभी जो ये एरर आ रहा था वो भी नहीं आना चाहिए था। अच्छा डबल ब्रेसेस लगा दिया मैं, सॉरी, सिंगल ब्रेसेस काफ़ी रहेगी, राइट। तो ये जो मेथड था यूनिक की वाला, ये वाला भी इशू नहीं आएगा। सो एपीआई कॉल हमारी हो गई है। नेक्स्ट पार्ट के अंदर इस एपीआई कॉल की हम लोग यहाँ पे टेस्टिंग करेंगे। That's all for this part. और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ वीडियो, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट सेक्शन में फीडबैक दो। और ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thank you guys.